नमस्कार दोस्तों, आपने सीवी रमन का नाम सुना है? शायद क्विज में रटने के लिए कुछ लोगों ने सुना होगा। उन्हें साल 1930 में फिजिक्स में नोबेल प्राइज मिला। एस एन बोस का भी नाम आपने जरूर सुना होगा। भारत में कई बड़े वैज्ञानिक पैदा हुए, गणितज्ञ पैदा हुए, लेकिन ये सारे नाम तब सामने आए जब भारत में IIT, Indian Institute of Science, NIT या दूसरे साइंस इंस्टीट्यूट नहीं थे। आज इनकी बाढ़ है। हम हर साल लाखों इंजीनियर पैदा कर रहे हैं, लेकिन एक भी ऐसा वैज्ञानिक नहीं तैयार कर पा रहे हैं जो नोबेल प्राइज देश के लिए ला सके। हमारे बीच आज गर्व करने के लिए कोई रामानुजन भी नहीं है, कोई होमी जहांगीर भाभा भी नहीं है। हम गूगल, माइक्रोसॉफ्ट में नौकरी करके खुश हैं, खुद ऐसा कोई संस्थान तैयार नहीं कर पा रहे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि हम सब कुछ शॉर्टकट से हासिल कर रहे हैं। हमें ज्ञान नहीं सफलता चाहिए, शिक्षा नहीं नौकरी चाहिए, और नौकरी भी वही अच्छी है जिसमें पैसा है। आज कॉलेजों से अच्छे पैकेज की खबर आती है, किसी नए प्रयोग या आविष्कार की खबर नहीं आती है, क्योंकि हम किताब नहीं कुंजी पढ़ते हैं, टीचर से नहीं छपे हुए गाइड से सीखते हैं, सवाल जवाब के फार्मूलों से रटकर नंबर तो ले आते हैं, गूगल और चैट जीपीटी का सहारा लेते हैं। ये सब ना हो तो पुर्जे ही सही, चीट पुर्जे ही सही, कहीं कहीं तो डमी स्टूडेंट चले आते हैं, कोई ना कोई एग्जामिनेशन हॉल में चीट पुर्जा पहुंचाने वाला भी मिल जाता है। क्या ये शॉर्टकट सही है? वह हमें कहाँ ले जा रहा है? आज इसी विषय पर हम लोग बातचीत करते हैं। इससे पहले बच्चों हम आपसे करते हैं कुछ सवाल, तो आइए, कौन बच्चे हैं देने के लिए जवाब तैयार हमारे सवाल का? बहुत सिंपल सवाल हम पूछना चाह रहे हैं, आप जवाब दीजिए। वाह सरदार जी, आपने तो बड़ा अच्छा जवाब दिया। दूसरे सवाल का जवाब हम आपसे उम्मीद करते हैं कि आप जरूर देंगे, देखना चाहेंगे। आपने इसका जवाब कैसे दिया?
सर मैंने इसका जवाब इस तरीके से दिया, मैंने 19 को उस नंबर से मल्टीप्लाई करा जिसका प्रोडक्ट 100 के सबसे क्लोज आ रहा था एंड बाय चांस ये परफेक्टली उससे कट गया।
वाह, सरदार जी ने तो दिमाग लगाया, बहुत अच्छा। लेकिन बच्चों, हम आपको कहानी सुना रहे हैं डम्पू की।
एक हमारे पास विद्यार्थी आया, बोला सर मैं गहराई से नहीं पढ़ता हूं, जो भी है मैं रटता भी नहीं हूं, मेरे पास दिमाग है, मैं दिमाग लगाता हूं। हमके कैसे? तो Shortcut से दुनिया में सब संभव है। हमके कैसे? तब उसने क्या किया देखिए, जैसे ही हमने उससे पूछा कि अच्छा बताओ 16 बाई 64 क्या होगा, पूछा कि 16 बाई 64, या ऐसे वो 6 6 कैंसिल कर दिया, 1 बाई 4 ले आया। कहा Shortcut सर, Shortcut. हम कि तुम कुछ भी बना सकते हो, बनाओ 19 बाई 95, सॉल्व करके दिखाओ ये कितना आता है। सर 9 9 काटो, 1 बाई 5 ले आओ। क्या जरूरत है सर ज्यादा कैलकुलेशन करने का, टेबल याद करने का, दिमाग लगाने का, Shortcut अपनाओ। लेकिन दोस्तों इस Shortcut से जिंदगी नहीं चलती है। ये तो थी डम्पू की कहानी, लेकिन देखते हैं कुछ और कहानी।
कभी नकल की कोशिश तो कभी गेस पेपर का सहारा। जल्द से जल्द कामयाब होने की होड़ में Shortcut का सहारा ले रहे हैं हमारे युवा। लेकिन क्या ये वाकई कामयाबी की गारंटी है या Shortcut की चाहत आपको भटका रही है? क्या चाहते हैं आप, खोखली सफलता की तात्कालिक चमक या टिकाऊ कामयाबी की टिकाऊ रोशनी? सफलता और Shortcut का ये माया जाल आपको कहां ले जाता है और क्या है इससे निकलने का रास्ता? इसी सवाल से है हमारे शो का वास्ता।
अभावों से लड़कर जूझकर ऐसे बच्चे भी हैं, ऐसे विद्यार्थी भी हैं जिन्होंने मिसाल कायम की है। और हम आज आपकी मुलाकात ऐसे ही एक विद्यार्थी प्रेमपाल जी से करवा रहे हैं। प्रेमपाल बिहार के कठिनाइयों से लड़ते हुए, समस्याओं से जूझते हुए कभी Shortcut का रास्ता नहीं अख्तियार किया, बल्कि पढ़ लिखकर इसरो में साइंटिस्ट बन गए। अभी इसरो में साइंटिस्ट है, लेकिन किसी जमाने में हमारे स्टूडेंट भी रहे हैं super 30 पे। तो चलिए आपकी मुलाकात करवाते हैं प्रेमपाल जी से। बहुत खुश रहिए, खुश रहिए, बैठिए। स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में, बैठिए।
प्रेमपाल जी, आ, बिहार को लोग बदनाम करते हैं चीटिंग के लिए, चीटिंग होता भी है डमी स्टूडेंट के लिए। क्या कभी आपने भी चीटिंग किया है लाइफ में? क्या कभी आपने भी शॉर्टकट का रास्ता अख्तियार किया है? थोड़ा दर्शकों को बताएं।
सर मैंने चीटिंग तो नहीं किया है कभी भी, क्योंकि मुझे जो प्राइमरी स्कूल से इवन जो टीचर्स लोग मिले वो लोग बहुत बहुत अच्छे थे, उन्होंने अच्छी वैल्यू सिखाई, जिससे मैं चीटिंग तो नहीं किया।
वाह।
लेकिन फैमिली बैकग्राउंड चूँकि बहुत वीक होने के कारण घर वाले को साथ साथ मुझे भी लगता था कि इसको कोई जॉब मिल जाना चाहिए, जितना वो जितना जल्दी मिलता उतना अच्छा था। तो इसकी वजह से मैंने टेंथ के बाद डिप्लोमा का एग्ज़ाम दिया था, मैं अच्छा रैंक भी लाया, बट मैं वहाँ जाना नहीं चाहता था। So I somehow I manage to convince my parents कि मैं बीटेक कर सकता हूँ। उसमें आपसे मुलाकात हुई सर, आप super 30 में आ गया और मैं बीटेक किया। तो शॉर्टकट अगर करता तो मैं कहीं आज डिप्लोमा किया होता, बट अभी मैं बीटेक करके इसरो में जॉब कर रहा हूँ।
अच्छा, ये बताइए प्रेमपाल जी, अभी आपने बताया कि आपने शॉर्टकट का रास्ता शुरुआती दौर में अख्तियार किया, आपके माता-पिता की आर्थिक स्थिति खराब थी, किस तरह की आर्थिक स्थिति थी बताइएगा तो दर्शकों को भी प्रेरणा मिलेगी कि इस परिस्थिति में भी बच्चा अपना ईमान नहीं छोड़ता है, चीटिंग नहीं करता है, बल्कि पढ़ाई पर विश्वास रखता है।
सर मैं उसको वर्ड्स में तो नहीं बता सकता हूँ, वो भी इस शो में तो खैर नहीं बता सकता हूँ इतने जल्दी, क्योंकि उस एक, एक तरीके से वो मोटिवेशन भी देता था, क्योंकि मैं अपना जो कंडीशन था, जो मैं जिया था बचपन से, उसको मैं एक दो तीन पेज के स्टोरी में लिख के रखता था। जब भी मैं कभी शॉर्टकट की तरफ जाता था या फिर ध्यान भटकता था, सो मैं उसको पढ़ लेता था।
वाह,
उसकी वजह से मैं पूरा फुल फिर से पूरी एनर्जी में आ जाता था।
बहुत अच्छी बात है, आपने शॉर्टकट का रास्ता नहीं अख्तियार किया, कोई रट्टा नहीं मारा, चीटिंग नहीं किया, बल्कि मेहनत पर विश्वास किया। हम आपसे एक सवाल और जानना चाहेंगे, जो अब आप मेहनत करते थे और एक तो नौकरी मिल जाती अगर डिप्लोमा रट उठ के चले गए थे, उसके बाद आप मेहनत का रास्ता अख्तियार किया, तो उस समय आपके मन में अंतर्द्वंद नहीं चलता था कि चलो मिल गई है सफलता शॉर्टकट से, चलो इसी में बनते, कहाँ इसरो में साइंटिस्ट बनना इतनी बड़ी बात है, इतना बड़ा मेहनत है, एक पहाड़ चढ़ने जैसा हमारे लिए काम है, माता-पिता की तकलीफें हैं, चलो नौकरी करते। इतने कठिनाई से आप कैसे, इतनी कठिनाइयों के बावजूद क्या दिल में आपके आता था कि आप संघर्ष किया?
हाई स्कूल से मुझे पता था कि मुझे कुछ बड़ा करना है, छोटा नहीं करना है, जल्दी से जॉब नहीं पकड़ना है, जॉब भी पकड़ना है लेकिन अच्छे जो अच्छे जगह करना है, जो मेरा मन करता था वो करना है, ये नहीं कि कहीं भी जॉब पकड़ ले। और उस समय मैं फॉर्चुनेट था कि आपके ऐसे टीचर मुझे मिले, और भी मेरे दूसरे टीचर्स भी रहे, अच्छे फ्रेंड्स मिले, मेरे पेरेंट्स भी सही थे, भले ही वो इकोनॉमिकली बैकवर्ड थे, बट वो मुझे पूरा फ्रीडम देते थे।
तो ये हम बताना चाहेंगे अपने दर्शकों को कि पेरेंट्स को खासकर कभी अपने बच्चों पर दबाव मत डालिए। प्रेमपाल के पिताजी से मेरी भी मुलाकात कई दफा हुई है, इनके भाई परिवार से मुलाकात हुई। तमाम अभावों के बावजूद भी बेटे के सपने देखने की इन्होंने आज़ादी दी है। आप भी बच्चों को आज़ादी दीजिए बढ़ने के लिए, खिलने के लिए, फूलने के लिए, फलने के लिए। अगला सवाल प्रेम जी मैं आपसे एक और पूछना चाहता हूं कि भाई आज इसरो का नाम है, हर भारतीय गर्व करता है कि भाई मैं इसरो में चंद्रयान, इसरो, क्या क्या बातें खबरें हम लोग डेली पढ़ते हैं और गर्व का विषय है ये हमारे देश के लिए। वैसे अच्छी जगह पर काम करने के बाद आपको कैसा महसूस होता है?
मुझे बहुत गर्व महसूस होता है सर, जब भी मैं अपने ऑफिस जाता हूँ या अपने घर जाता हूँ, आपसे मिलता हूँ या फिर पुराने टीचर से मिलता हूँ, सबको मुझे एकदम हाई प्रायोरिटी की नज़र से देखते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं अपने मन का कर रहा हूँ, मेरे सीनियर्स काफ़ी अच्छे हैं और मुझे जो मन करता है वो मैं वहाँ पे कर सकता हूँ बिना कोई रोक टोक के।
क्या आपका ये सपना है कि कोई और बड़ा प्रोजेक्ट देश के लिए अगले 10 साल 20 साल में हो तो आपको अच्छा लगे, उसमें आप शामिल होइए?
यस सर, वो तो हर, हर जो भी काम करने वाले, जो भी इसरो में है, सभी लोगों का सपना है। इवन जो नहीं भी है, हमारे पूरे देश का सपना है कि हम दूसरे देशों से आगे जाएं।
अगर कल्पना करिए, फर्ज करिए कि आप शॉर्टकट का रास्ता अख्तियार कर लेते, डिप्लोमा की तो बात छोड़ दीजिए, आप सोचते कि भाई चलो कष्ट है, अभाव है, जल्दी से चीट पुर्जा करके कोई नौकरी हासिल कर लो या जल्दी से कुछ रट्टा मार के कहीं आगे बढ़ जाओ, तब आपकी जिंदगी कैसी होती, थोड़ा बताइए दर्शकों को।
शायद मैं चीटिंग करके कहीं नौकरी तो कर लेता, बट अपना मन की नहीं कर पाता। तो नौकरी तो केवल दिन भर में छः से आठ घंटे होते, बट बाकी का ज़िंदगी में खुश नहीं रह पाता।
वाह, ये बहुत अच्छी बात प्रेम जी ने कही आपको कि देखिए आप शॉर्टकट कर लेते हैं, कोई शॉर्टकट रास्ता आप अख्तियार कर लेते, कोई गलत काम करके तत्काल सफलता तो प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन आप जिंदगी में खुश नहीं रहते, अपने आप का सामना नहीं कर पाते हैं। बहुत अच्छा लगा आ, प्रेमपाल जी आप यहाँ आए, आप हमारे स्टूडेंट हैं, ये भी हमारे लिए बहुत अच्छी बात है।
ये हमारे लिए भी गर्व की बात है सर कि मैं आपका स्टूडेंट हूँ।
कुछ स्टूडेंट भी हमसे प्रेम जी से सवाल पूछे।
नमस्कार सर, नमस्कार सर। मेरा सवाल आनंद सर से ये है कि जैसे सर हम स्कूल में जब एग्ज़ाम देते हैं तो हम पढ़ के जब आ रहे हैं और बाकी बच्चे जो हमारे भरोसे चीटिंग करके पास हो जा रहे हैं, उनको तो ये सफलता मिल जा रही है और हमें फिर लगता है कि हम इतना पढ़ रहे हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, बट कुछ रिज़ल्ट तो हमें मिल ही नहीं रहा अपने लिए, कुछ खुशी, कुछ पेरेंट्स को प्राउड फील कराने के लिए। तो सर उस सिचुएशन में हम क्या करें?
बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने। मुझे भी लगता था जब बचपन में बच्चों को देखते थे जो शॉर्टकट करके जल्दी जगली कोई नौकरी हासिल कर दी, अच्छे मार्क्स ले आए, लेकिन वो सफलता क्षणिक होती है। हमेशा उस समय बच्चों सोचना चाहिए कि वो सफलता क्षणिक है, वो सफलता बाद में नासूर बन जाता है, लोगों की जिंदगियां तबाह कर देता है। इसलिए थोड़ा उस समय धैर्य रखने की ज़रूरत होती है। पेशेंस रखें, धैर्य बनाएं और सोचें कि मेहनत ही रंग दिखाती है। हमारे पिताजी हमेशा बोलते थे, बेटा मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है। इसी मंत्र को हम अपने जीवन में उतारा, अपने बच्चों को सिखाया कि मेहनत का फल मीठा होता है। सब्र रखिए, मेहनत करते जाइए, आपको सबसे ज़्यादा मीठा फल मिलेगा।
Thank you sir.
नमस्ते सर, मेरा नाम प्रणय नौटियाल है और अभी अभी मेरी बारहवीं हुई है। तो हम अक्सर कंफ्यूज रहते हैं कि हम कौन सा करियर ऑप्शन चूज़ करें। अभी मेरे सामने दो करियर ऑप्शन है, या तो मैं इंजीनियरिंग में जा सकता हूँ या रिसर्च में जा सकता हूँ। तो हम जैसों के लिए कौन सा करियर ऑप्शन ज़्यादा सही रह सकता है?
आ, मैं तो अक्सर बताता हूँ बच्चों को कि अपने इंटरेस्ट के आधार पर डिसीजन लीजिए, कौन करियर अच्छा है कौन बुरा। कभी भी इस पर मत डिसीजन लीजिए किसमें ज़्यादा नौकरी मिलती है, किसमें ज़्यादा पैकेज अच्छा है, किसमें आपका जीवन ज़्यादा सुरक्षित है। कोई भी काम, यह भी मैं आज कोट करना चाहता हूं कि हमारे पिताजी कहते थे, कोई काम बेटा छोटा नहीं हो, अगर पूरी ताकत के साथ दिल के साथ करते हो तो बहुत अच्छा होता है। कोई भी काम करिए, कोई भी स्ट्रीम में जाइए, उसमें सबसे बढ़िया और कुछ अलग करके दुनिया को दिखाने का जरूर प्रयास करिए, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसलिए निष्कर्ष मेरा ये कि दिल से जो आवाज़ आती है, जिस सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट है, उसको पूरी ताकत पूरे दिलो दिमाग के साथ करिए।
नमस्ते सर, मेरा नाम मान्या है। मेरा सवाल ये है, जब हमारे पास शॉर्टकट्स अवेलेबल हैं तब हमें हार्ड वर्क क्यों करना है?
इसलिए हार्ड वर्क करना चाहिए बच्चे, क्योंकि हार्ड वर्क अस्थायित्व देता है। जिंदगी में हार्ड वर्क करने से बहुत कुछ अच्छा होता है, मेहनत कभी बेकार नहीं जाती है। ये मैं अपने 20 साल super 30 के बच्चों के अनुभव के आधार पर आप लोगों को बताना चाहता हूं कि शॉर्टकट से चीज़ें मिलती है, लेकिन अस्थायित्व के लिए, सही जिंदगी जीने के लिए, आपकी आने वाली पीढ़ियों को प्रेरणा के लिए आपको हमेशा कठोर परिश्रम करना चाहिए। कठोर परिश्रम करने वाला, कड़ी मेहनत करने वाला कभी जिंदगी का जंग हारता नहीं है, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ।
नमस्ते सर, मेरा क्वेश्चन सर आपसे है कि काफ़ी बच्चे बहुत प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं और वो काम आखिरी के लिए टाल देते हैं। फिर आखिरी में एग्ज़ाम्स के टाइम पे पेरेंट्स और टीचर्स के प्रेशर के चक्कर में काफ़ी बच्चे चीटिंग को अपना आखिरी रिजॉर्ट समझ लेते हैं। आप ऐसे बच्चे को कैसे मोटिवेट करेंगे कि वो अपने समय का सही प्रयोग करे और चीटिंग को अपना सहारा ना बनाए?
आपको इसके लिए कॉन्स्टेंटली वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि चीटिंग, अगर आप चीटिंग, आपका पहला सवाल था कि आप कॉन्स्टेंटली वर्क नहीं करते हो, लास्ट डे पे वर्क करते हो, वो मोमेंटरी रहेगा। After exam you will forget क्या आपने पढ़ा था लास्ट मोमेंट पे अगर आप पढ़ोगे तो। और अगर आप डेली पढ़ते हो, भले ही वो दो घंटा हो या एक घंटा हो, बट आप अगर कांस्टेंट हो, डेली पढ़ते हो, तो आपको याद रहेगा after exam also. So it will help you in the next exam और लेटर ऑन द करियर. और चीटिंग करते हो, चीटिंग तो करना ही नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। मेरे हिसाब से क्या एक नहीं करना चाहिए चीटिंग, क्योंकि चीटिंग से आप एक एग्जाम में तो सफल हो जाओगे, लेकिन हो, हो सकता है आप दूसरे एग्जाम में फेल हो जाओ। इस पर मैं श्री अब्दुल कलाम जी का एक कोट आपको बताना चाहता हूँ। उन्होंने बोला था कि पहला सफलता मिलने के बाद आपको रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर जैसे ही दूसरा सफलता नहीं मिलेगा तो बहुत सारे लोग होंगे कहने वाले कि पहला सफलता just it was just your luck.
So you have to work hard constantly.
Prempal ji ने ठीक बोला कि पहले एग्जाम में तो आप पास कर जाएंगे, हो सके दूसरे इम्तहान में भी आप पास कर जाए, तीसरे और चौथे में भी Shortcut से, लेकिन ज़िंदगी के इम्तहान में आप पास उसी वक्त हो सकते हैं जब आप हार्ड लेबर करते हैं, कठोर परिश्रम करते हैं, तो ज़िंदगी का कठिन से कठिन इम्तहान भी आप पास कर सकते हैं।
नमस्ते सर, नमस्ते आनंद सर। आनंद सर, मेरा आपसे सवाल ये है कि आपके अनुसार शिक्षकों को अपने पढ़ाने के तरीकों में ऐसे कौन से बदलाव करने चाहिए जिससे कि जो बच्चे हैं वो एग्ज़ाम टाइम में चीटिंग ना करें और उन्हें सब कुछ याद रहे?
क्या बात है, बहुत अच्छा सवाल पूछा। सबसे पहले तो हम धन्यवाद देंगे आपको कि आपने इतना सवाल अच्छा पूछा।
Thank you.
बच्चों के साथ साथ शिक्षकों की भी भूमिका अहम हो जाती है। शिक्षकों को चाहिए कि बच्चों को रट्टा न मरवाए, हर सब्जेक्ट को गहराई से समझाए, उसको जो हमारा वातावरण में जो भी एग्जाम्पल है, आसपास के उदाहरण है, उससे जोड़कर चीज़ों को समझाए, प्रयोग करके दिखाए, हाउ एंड वाई में ले जाए और बच्चों की रुचि पढ़ाई में जगाए। अगर बच्चों की रुचि एक बार पढ़ाई में जग जाती है, बच्चा अपने से समझने लगता है और पढ़ाई का मजा लेने लगता है, तो रटना दूर दूर तक भूल जाता है, समझना शुरू कर देता है और वहीं से क्रांति शुरू होती है और वहीं से प्रेमपाल पैदा होता है।
नमस्ते सर, मेरा नाम धनवीर सिंह सरावत है। अ, मेरा आपसे ये सवाल है कि क्या super 30 में एंटर करने के लिए भी कोई चीटिंग होती है?
आ, बहुत अच्छा सवाल पूछा, इसका जवाब प्रेमपाल जी देंगे। क्या आप लोग के यहाँ कोई दोस्त थे जो चीटिंग करके हमारे पास आए थे?
नहीं नहीं, ऐसा तो कभी पॉसिबल ही नहीं है कि आप चीटिंग करके वहाँ जा सकते। और वहाँ रेगुलरली हर वीक हर वीक मंथली वहाँ पे आपका री रीवैल्यूएशन होता है।
इन्होंने सही बताया। हमने बताया ना कि बिहार को लोग बदनाम करते हैं, वहाँ बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं। कोई कौम को, कोई राज्य को, कोई संस्था को कुछ ही लोग सिर्फ बदनाम करते हैं। वहाँ super 30 में कोई चीटिंग नहीं है। बिहार में भी बहुत मेहनती लोग हैं, इस बात का ख्याल रखना चाहिए। इसलिए आप अपने मेहनत पर भरोसा करें। तो जारी है ये शो। इस बीच अगर आप इस मुहिम के बारे में और भी कुछ जानना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो N D T V dot in slash the Anand Kumar show log on करें, अपने सवाल पोस्ट करें। जिनके सवाल होंगे बेहतरीन उन्हें मिल सकता है एक खास सरप्राइज। आप अपने मनपसंद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी हमसे जुड़ सकते हैं। बस आपको इस्तेमाल करना है हैशटैग आस्क आनंद सर, और आप अपने सवालों को व्हाट्सएप के जरिए इस नंबर पर पूछ सकते हैं eight one seven eight triple nine two zero three. साथ ही क्यू आर कोड को स्कैन करके भी आप अपने ऑडियो और वीडियो सवाल पूछ सकते हैं।
दोस्तों, हर बार की तरह अब समय है मेरे मंत्र का, यानी आनंद मंत्र का। आप रटने की जगह समझिए, गहराई में उतरना सीखिए। सतह पर तो बस बुलबुले होते हैं, लहरें होती हैं, लेकिन मोती गहरे समंदर में उतर कर ही मिलता है। जब ये मोती मिलेगा तब पढ़ाई में मजा आएगा और तब मिलेगी सफलता, बड़ी सफलता।